जैसे उबलते पानी में कभी आपको अपनी परछाई नहीं दिखती, ठीक उसी प्रकार परेशान मन से समाधान भी नहीं दिखते। शांत पानी में आप अपनी परछाई देख सकते हैं, उसी तरह जब आप शांत होते हैं तो आपको अपनी समस्याओं का हल भी मिलता है। और इसे समझ लिया तो सभी Singh Rashi वाले लोगों के लिए यही मार्च महीने में सफलता का गुरु मंत्र बन जाएगा। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूं Suresh Shrimali और आप देख रहे हैं सिंह राशि मार्च राशिफल। सबसे पहले आज हम बात करेंगे ग्रहों के परिवर्तन की। कौन सी डेट में मार्च में आपको अलर्ट रहना चाहिए और कौन सी शुभ डेट्स है। बिजनेस और वेल्थ, जॉब और profession, family life, love life और रिलेशनशिप की बात करेंगे, स्टूडेंट और लर्नर की बात करेंगे। अंत में सेहत और ट्रैवल प्लान की बात करने के बाद मार्च को यादगार और शानदार बनाने के विशेष होंगे उपाय। सबसे पहले बात करते हैं ग्रहों के परिवर्तन की। 6 मार्च से बुध आपके सेवंथ हाउस कुंभ राशि में चले जाएंगे। 15 मार्च से सूर्य अष्टम स्थान में मीन राशि में रहेंगे। 24 मार्च से बुध अष्टम स्थान में मीन राशि में रहेंगे और 31 मार्च से शुक्र सेवंथ हाउस में कुंभ राशि में रहेंगे। मेरे प्रिय साथियों, आप हो, मैं हूं, आम खास कोई भी हो सकता है। महीने में दो चार दिन कुछ ऐसे होते हैं जिसमें हमारे काम नहीं बनते हैं, निराशावादी हो जाते हैं, टेंशन, डिप्रेशन या यूं कहें कि किसी झंझट में फंस जाते हैं। वो वक्त तब होता है जब सिंह राशि से चंद्रमा, जो कि मन और मस्तिष्क के लॉर्ड है, चौथे, आठवें, बारहवें चले जाएं, तब ये समस्या आती है। ये डेट्स मैं एडवांस में इसलिए दे रहा हूं ताकि जब ये वक्त आए तो आप अपना और अपनों का ख्याल रख सकें। इसी कड़ी में 4, 5 और 31 मार्च को आठवें, 14, 15 मार्च को बारहवें और 22, 23, 24 मार्च को चौथे रहेंगे। प्रिय साथियों, इसके साथ साथ मेरे पास कुछ शुभ डेट्स भी हैं। 1, 27 और 28 मार्च को छठे भाव में चंद्रमंगल का महालक्ष्मी योग रहेगा। उसके बाद 2, 3, 9, 10, 16, 17, 22, 23 और 29, 30 मार्च को महान गज केसरी योग बनेगा और बाद में 6 से 14 मार्च तक सेवंथ हाउस में सूर्य बुध का बुधादित्य योग रहेगा। ग्रहों के साथ साथ ईश्वर भी आपको आशीर्वाद देंगे। 1 मार्च को महाशिवरात्रि, 14 मार्च आमलकी एकादशी, 17 मार्च होली और 25 मार्च को शीतलाष्टमी के साथ 27 मार्च को दशा माता व्रत रहेगा। प्रिय साथियों, अब बात करते हैं बिजनेस एंड वेल्थ से। सबसे पहले तो देखिए, 6 से लेकर 14 तारीख तक बिजनेस के कारक बुध का बिजनेस हाउस में सूर्य के साथ बुध आदित्य योग बनाना, जिनकी ट्रेडिंग है, कंसल्टेंसी, सर्विस प्रोवाइडिंग काम है, आईटी प्रोफेशनल्स है, ऐसे लोग हैं जो ब्रोकरेज का काम करते हैं, किसी प्रकार के सर्विस प्रोवाइडर और फ्रीलांसर है, उन लोगों के लिए सामान समय बहुत अच्छा है। न्यू आइडियाज और इनोवेटिव प्लानिंग के बलबूते आप अपने बिजनेस में तरक्की पाएंगे।
वहीं देखिए दो, तीन, उनतीस और तीस मार्च को बिजनेस हाउस में महान गुरु चंद्रमा का गज केसरी योग रहेगा। नया बिजनेस शुरू करना है, वेब डिजाइनिंग, ऐप डिजाइनिंग, कोई भी प्रकार का टेक्नोलॉजी का काम करना है, publishing, printing, food and beverages और ऐसे लोग जो डेली नीड्स का काम करते हैं, बड़ा लाभ उनको मिलेगा। फिर देखिए ग्यारह, बारह, बीस और इक्कीस मार्च को चंद्रमा का बिजनेस हाउस से नवम पंचम राजयोग रहेगा। नए कॉन्टैक्ट्स बनना, ट्रैवल की प्लानिंग बनना, नए जो एम्प्लॉयज हैं उनको रिक्रूट करना, रीशफल करना, कई नए अनुबंध करना, ये अच्छी पकड़ बनवाएगा और व्यापार और धंधे में आपके लिए हितकारी रहेगा। किसी भी स्ट्रीम में किया गया स्टार्टअप एंटरप्रेन्योर बनने का सपना आपका साकार हो सकता है। एक बात का ख्याल रखिएगा कि आपका जो रोग भाव है और कर्जे का घर है और इन दोनों की दृष्टि खर्च भाव पर होने की वजह से एक, नौ, दस, सत्ताईस, अट्ठाईस तारीख को जब चंद्रमा का धन भाव से नवम पंचम राजयोग बने, अनर्गल खर्चे बनाएगा। मार्च आपको बिजनेस में बाहर तो बनाएगा, लेकिन अनर्गल खर्चों के साथ साथ पैसा फंसना, नुकसान और धोखा, रॉन्ग इन्वेस्टमेंट भी करवा सकते हैं। इसलिए ध्यान रखिए, अपने सेल्स, परचेस, मार्केटिंग की पकड़ खुद मजबूत करिए। मार्च में आपके बिजनेस और प्रोडक्ट को मार्केट में वैल्यू बने या बढ़े, इसके लिए आपको सोशल मीडिया का अच्छा सहारा लेना चाहिए। बात करते हैं जॉब और प्रोफेशन की। शुरुआत में देखिए एक, अठारह, उन्नीस, सत्ताईस और अट्ठाईस मार्च को चंद्रमा का कर्म स्थान से कर्म स्थान से नवम पंचम राजयोग रहेगा, जिससे वर्क प्लेस पर सबसे ज्यादा बिजी रहेंगे और आप सिंसियरिटी के साथ अपने काम को अंजाम देंगे। हर काम को खुश रहकर करिएगा, खुशी आपके आसपास होगी। चौदह मार्च तक जॉब के कारक सूर्य का कर्म स्थान से सुख और कर्म का संबंध बन रहा है, जिससे जॉब छोड़ने की बात तो छोड़ दीजिए, आप जॉब में पकड़ मजबूत करिए। अनएम्प्लॉयड पर्सन्स को जॉब मिल जाएगी। आपकी skill, quality, ability, views, ideas अपने दमखम पर आप अच्छी जॉब और वो भी फुल टाइम जॉब प्राप्त कर सकते हैं। इसी से आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और बढ़ा हुआ कॉन्फिडेंस आपको एक नई शुरुआत दे सकता है। एक, नौ, दस, सत्ताईस और अट्ठाईस मार्च को चंद्रमा का धन भाव से नवम पंचम राजयोग रहेगा, तो नए सोर्सेज से आप इनकम जनरेट कर सकते हैं। हो सकता है कि आप एक पार्ट टाइम जॉब और कर लें, हो सकता है आप शेयर मार्केट में इन्वॉल्व हो जाएं, हो सकता है कि कोई रेंटल इनकम आप शुरू कर दें, ये सब संभव है। ऑनलाइन मार्केटिंग और साथ में आप इंटरनेट पर देखोगे तो कई तरह के पैसे कमाने का अवसर मिलेंगे। जो लोग फ्रीलांसर है, सर्विस प्रोवाइडर हैं, प्रोफेशनल्स हैं, उन लोगों के सपने भी इस महीने साकार होंगे। बस अज्ञात भय आपको राहु देंगे। नौ और दस मार्च को कर्म स्थान में राहु चंद्रमा का ग्रहण दोष आपको मानसिक तनाव, जॉब में तकलीफ, जॉब छोड़ देने, ये सब तकलीफ दे सकता है। जॉब में आपका बढ़िया काम और परिश्रम आपके प्रमोशन का जरिया बनेगा। प्रिय साथियों, अब बात करते हैं फैमिली लाइफ, लव लाइफ और रिलेशनशिप की।
फैमिली लाइफ के घर में ही गुरु विराजमान है, तो एक तो अगर आप पति हैं तो अपनी पत्नी को गुरु मान लीजिए और पत्नी है तो पति को गुरु मान लीजिए, और दोनों साथ मिलकर कंधे से कंधा मिलाकर पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ की गाड़ी को आगे बढ़ा सकते हैं। दो, तीन, उनतीस और तीस मार्च को परिवार के घर से गुरु चंद्रमा का गज केसर योग बन रहा है, जिससे मार्च में मां, बहन, परिवार के साथ कहीं घूमना फिरना, शुभ और मांगलिक कार्यों की योजना बनेगी। वहीं चौदह, पंद्रह, अठारह और उन्नीस मार्च को चंद्रमा का सेवंथ हाउस से षडाष्टक दोष रहेगा। इस टाइम पीरियड में लव पार्टनर, लाइफ पार्टनर के साथ मिसअंडरस्टैंडिंग, झगड़े फसाद, डोमेस्टिक वायलेंस, घर में तकलीफ होना, यह सब शुरू हो सकता है, इसलिए ध्यान रखिए, धीरज धैर्य बहुत जरूरी है। फिर ग्यारह, बारह, बीस और इक्कीस मार्च को चंद्रमा का सेवंथ हाउस से नवम पंचम राजयोग रहेगा, जिसमें मार्च में लव लाइफ अच्छी रहे और लव पार्टनर को लाइफ पार्टनर बनाना आगे बढ़ सकते हैं। फैमिली लाइफ के कारक शुक्र का सेवंथ हाउस से दो बारह का संबंध बन रहा है, जिसमें परिवार में बीमारी होना, स्त्री जनित रोग होना और पर्सनल रिलेशनशिप में थोड़ी सी तकलीफ आने के चांसेस हैं, इसे मैनेज करिए। लाइफ पार्टनर के साथ आपको हमेशा सुकून भरे पल अगर बिताने हैं तो उसे खुश रखने का काम करिए और उसके परिवार की तारीफ करने का काम करिए। फैमिली में कोऑर्डिनेशन और कोऑपरेशन बढ़ जाएगा। बात करते हैं स्टूडेंट और लर्नर की। सबसे पहले तो देखिए, पढ़ाई के घर के जो कारक भी हैं और लॉर्ड भी है, गुरु केंद्र में है। छह, सात, सोलह और सत्रह मार्च को चंद्रमा का पढ़ाई के घर से नवम पंचम राजयोग रहेगा। जिन लोगों के एग्जाम है, चाहे वो जनरल एग्जाम है, कॉलेज के एग्जाम है, गवर्नमेंट जॉब के एग्जाम है, आप श्योर सक्सेस पाने के लिए थोड़ा सिंसियर बन जाइए। ऑनलाइन आपको अपने दोस्तों के साथ ग्रुप डिस्कशन करना चाहिए। इस महीने प्यार, इश्क और मोहब्बत और दूसरी चीजें जो नकारात्मक सोच देती है उन सबको दूर कर दीजिए, <clears throat> वरना आप अपने ही सामने अपने खराब रिजल्ट को देखेंगे। फिर ये फिर देखिए पंचम भाव के लॉर्ड, जो मैंने पहले भी कहा था, गुरु का पंचम भाव से पराक्रम और लाभ का संबंध है, जिससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। आपके पास एनर्जी है, आपके पास ज्ञान है, लेकिन सही समय पर सही एनर्जी लगा नहीं पाते हैं। इस वजह से जो गारंटेड रिजल्ट आपको मिलना चाहिए वो आपको नहीं मिल पाता है। जो कैंडिडेट्स गवर्नमेंट जॉब की और आईटी प्रोफेशनल की तैयारी करें, विदेश में पढ़ने जाना चाहते हैं, उन लोगों के पॉजिटिविटी के साथ ये समय आगे बढ़ रहा है। जहां तक हेल्थ की बात करें तो हड्डियां खराब होना और छठे भाव में शनि मंगल का अंगारक दोष, ब्लड लॉस हो सकता है कि किसी प्रकार का कोई चोट, दुर्घटना की वजह से एक्सीडेंट हो जाए, कुछ ऐसा हो सकता है जिसमें ऑपरेशन तक की नौबत आ जाए, ध्यान रखिए। हाँ, चौदह, पंद्रह, बाईस, तेईस और चौबीस मार्च को चंद्रमा का अष्टम स्थान से नवम पंचम राजयोग रहेगा, जिससे मार्च में ट्रैवल जरूर करिए, लेकिन ध्यान से करिए। नए लोगों से मेल मुलाकात होगी। रैश ड्राइविंग और ड्रिंक और ड्राइव से दूर रहिए।
और इसके साथ साथ अपनी पूरी बॉडी का चेकअप जरूर करवाइए। 9, 10, 18, 19 मार्च को चंद्रमा का जब छठे भाव से षडाष्ट, छठे भाव से जब नवम पंचम राजयोग बने तो आप अपनी फिजिकल और मेंटल हेल्थ के लिए योग, प्राणायाम, एक्सरसाइज, ध्यान, चिंतन का सहारा लीजिए। स्पोर्ट्स एक्टिविटीज शुरू करिए, जिम, स्पा, सैलून ज्वाइन करिए। बात करते हैं अब विशेष उपाय की। एक मार्च को महाशिवरात्रि है। शिवलिंग पर फलों का रस और पानी मिलाकर चढ़ाना चाहिए। इक्कीस बिल्व पत्र अर्पित करें। ओम नंदेश्वराय नमः मंत्र की ग्यारह मिनट तक जाप करें। चौदह मार्च आंवला की एकादशी पर आपको लगता है कि पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, ध्यान नहीं लग रहा है किसी काम में, तो आपको दूध में केसर और चीनी, दूध में केसर और चीनी डालकर भगवान विष्णु जी को भोग लगाइए। साथ ही भगवान का आशीर्वाद लेकर एक विद्यादात्री यंत्र आप उसको कवच के रूप में धारण कर सकते हैं। सत्रह मार्च होली पर तकरीबन ढाई सौ ग्राम जौ को होलिका में अर्पण कर दीजिए। अगले दिन एक सुनहरे कपड़े में होलिका दहन की राख की पांच चुटकी तांबे के पात्र पर खुदा हुआ सूर्य यंत्र, पांच तांबे के पुराने सिक्के बांधकर पूजा घर पर रखें। इससे किसी प्रकार का रोग, जादू, टोना, टोटका नहीं आएगा। पच्चीस मार्च शीतलाष्टमी पर सुबह स्नानाधिकारियों से निवृत्त होकर एक नए मिट्टी के बर्तन ले लीजिए। उसमें पानी भरकर उसमें थोड़ी सी दूब, ग्रीन ग्रास डालकर आप उस बर्तन को माता के मंदिर में दान कर दें। ऐसा करने से आपको जीवन में नई खुशियां प्राप्त होगी। आप दूब के जगह डाब भी ले सकते हैं। और 27 मार्च को दशा माता व्रत पर गुड़ मिलाकर सूर्य भगवान को जल चढ़ाने से बड़ा लाभ मिलता है। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। सभी Singh Rashi वाले लोगों का मार्च महीना यादगार और शानदार रहे, भगवान से प्रार्थना करता हूं। मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो आप टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अपॉइंटमेंट के द्वारा जुड़ सकते हैं। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।